जम्मू कश्मीर के पुंच जिले में मंगलवार तड़के नियंत्रन रेखा पर सेना द्वारा घुसपैट की कोशिश नाकाम करने पर एक सैनिक घायल हो गया वाइट नाइट कोर ने एक्स पर कहा कि सतर्क सैनिकों ने सुबह तीन बजे बट्टल सेक्टर में प्रभावी गोली बारी कर घुसपैट की कोशिश को नाकाम कर दिया भारी गोली बारी के दौरान सेना का एक जामबाद जवान घायल हो गया इसके बाद बटल सेक्टर में ओप्रेशन जारी है सूत्रों के अनुसार हत्यारबंद आतंकियों के एक समूह ने कृष्णा घाटी बेल्ट के बटल अग्रिम क्षेत्र में घुसने की कोशिश की लेकिन सतर्क सैनिकों ने उनकी हरकतों को भाप लिया और तुरंट कार्रवाई की भीशन गोली बारी में सैनिकों ने आतंकियों को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया लेकिन एक सैनिक घायल हो गया और उसे अस्पताल में भरती कराया गया है मिली जानकारी के अनुसार आतंकियों को भी नुकसान हुआ है उन्होंने कहा कि इलाके में तलाशी अभियान शुरू कर दिया गया है